हे गाइज, मेरा नाम देव बिंद और आप सभी लोगों का मेरे इस यूट्यूब चैनल Tech Dev में स्वागत है। तो दोस्तों, ये है MS powerpoint का ट्यूटोरियल नंबर 25। अगर आप अभी तक ट्यूटोरियल नंबर 24 नहीं देखें तो आप ऊपर दिए गए आई बटन पे क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं, या तो नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक पे भी क्लिक करके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये है format menu का पार्ट 4, जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा line spacing change case option के बारे में। ओके, तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए आपको एक न्यू स्लाइड लेना है, इसके बाद आपको उसको फिलअप कर लेना है। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एक न्यू स्लाइड ले लिया, इसके बाद मैंने इसको फिलअप कर दिया। फिलअप करने के बाद आपको अपना वर्ड करना है सेलेक्ट, और वर्ड को सेलेक्ट करने के बाद आपको जाना है आपके अपने format menu में। इसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा लाइन स्पेसिंग का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका लाइन स्पेसिंग का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके बाद आपको यहाँ पे मिलेगा लाइन स्पेसिंग, इसके बाद बिफोर पैराग्राफ, आफ्टर पैराग्राफ का ऑप्शन आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसमें आपको यहाँ पे दो बटन दिखाई देगा, एक मिलेगा आपको डिक्रीज का और दूसरा आपको मिलेगा इंक्रीज का, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो मैंने यहाँ पे इंक्रीज वाले बटन के ऊपर क्लिक किया और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद मैंने अपने लाइन का स्पेसिंग इंक्रीज कर लिया। इसके बाद आपको यहाँ पे तीन बटन मिलेगा, फर्स्ट आपको मिलेगा ओके का, इसके बाद आपको मिलेगा कैंसिल का और इसके बाद आपको लास्ट में मिलेगा प्रीव्यू का। ओके, प्रीव्यू बटन से आप डायरेक्टली आप यहीं से अपना प्रीव्यू देख सकते हैं। इसके बाद कैंसिल बटन के ऊपर क्लिक करके आप अपने डायलॉग बॉक्स को क्लोज कर सकते हैं। इसके बाद आप ओके बटन के ऊपर क्लिक करके आप अपने लाइन स्पेसिंग को देख सकते हैं। ओके, तो मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया प्रीव्यू ऑप्शन के ऊपर। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका लाइन स्पेसिंग इंक्रीज हो गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके बाद मैंने यहाँ पे क्लिक किया और इसमें क्लिक करने के बाद मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया 3 और 3 टाइप करने के बाद मैंने प्रीव्यू बटन के ऊपर क्लिक कर दिया। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा टेक्स्ट था इसका लाइन स्पेसिंग इंक्रीज हो गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, आप यहाँ पे देख सकते हैं इसके बीच बीच में यहाँ पे जो लाइन की स्पेसिंग है ये काफ़ी ज़्यादा हो गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके बाद मैंने एक बार यहाँ पे क्लिक किया और इसमें क्लिक करने के बाद मैंने टाइप किया 1 और 1 करने के बाद मैंने प्रीव्यू ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर दिया। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा लाइन स्पेसिंग था ये डिफ़ॉल्ट हो गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद मैंने ओके बटन के ऊपर क्लिक कर दिया। ओके, तो ये था हमारा लाइन स्पेसिंग ऑप्शन, जिससे आप अपने पैराग्राफ का लाइन स्पेसिंग इंक्रीज और डिक्रीज कर सकते हैं। इसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा चेंज केस का। इसके लिए आपको अपने वर्ड को करना है सेलेक्ट और सभी वर्ड को सेलेक्ट करने के बाद आपको जाना है आपके अपने फॉर्मेट मेनू में और फॉर्मेट मेनू में जाने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा चेंज केस का, तो आपको एक बार यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका चेंज केस का डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके अंदर आपको यहाँ पे 5 केस दिखाई देंगे। फर्स्ट आपको मिलेगा सेंटेंस केस, इसके बाद second lower case, third upper case, इसके बाद फोर्थ मिलेगा आपको टाइटल केस और लास्ट में आपको मिलेगा टोगल केस का ऑप्शन, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो मैंने यहाँ पे फर्स्ट क्लिक किया सेंटेंस केस के ऊपर। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपके पैराग्राफ के वर्ड का पहला कैरेक्टर कैपिटल लेटर में हो जाएगा और सब स्मॉल लेटर में आपको दिखाई देगा। ओके, तो मैंने एक बार यहाँ पे क्लिक किया, इसके बाद मैंने ओके बटन के ऊपर क्लिक कर दिया। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा वर्ड था इसमें का यहाँ पे पहला कैरेक्टर मेरा यहाँ पे कैपिटल लेटर में है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद सबका सब यहाँ पे स्मॉल लेटर में हो गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके बाद मैंने फिर से अपना पूरा वर्ड किया सेलेक्ट और वर्ड को सेलेक्ट करने के बाद आपको जाना है आपके अपने फॉर्मेट मेनू में। इसके बाद आपको चेंज केस ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका चेंज केस का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा लोअर केस का, तो मैंने एक बार यहाँ पे क्लिक किया। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद जो आपका वर्ड है ये पूरा स्मॉल लेटर में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, तो मैंने एक बार यहाँ पे ओके बटन के ऊपर क्लिक किया। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा वर्ड है ये पूरा स्मॉल लेटर में है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद मैंने फिर से अपना पूरा वर्ड किया सेलेक्ट और वर्ड को सेलेक्ट करने के बाद आपको जाना है आपके अपने फॉर्मेट मेनू में। इसके बाद आपको फिर से चेंज केस ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका चेंज केस का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा अपर केस का, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो मैंने एक बार यहाँ पे क्लिक किया। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपका जो वर्ड है ये पूरा कैपिटल लेटर में कन्वर्ट हो जाएगा। ओके, तो मैंने यहाँ पे ओके बटन के ऊपर क्लिक किया। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा वर्ड था ये पूरा कैपिटल लेटर में कन्वर्ट हो गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके बाद मैंने फिर से अपना चेंज केस का डायलॉग बॉक्स ओपन कर लिया। इसके बाद आपको नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा टाइटल केस का। ओके, तो मैंने एक बार यहाँ पे क्लिक कर दिया। ओके, तो जो आपका वर्ड है इसका पहला कैरेक्टर कैपिटल लेटर में हो जाएगा और सब स्मॉल लेटर में दिखाई देगा। ओके, तो मैंने ओके बटन के ऊपर क्लिक किया। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरे वर्ड का पहला कैरेक्टर कैपिटल लेटर में है और सब स्मॉल लेटर में कन्वर्ट हो गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, इसके बाद मैंने फिर से अपना चेंज केस का डायलॉग बॉक्स ओपन कर लिया। इसके बाद आपको नेक्स्ट और लास्ट ऑप्शन मिलेगा टोगल केस का, तो मैंने एक बार यहाँ पे क्लिक कर दिया। ओके, तो जो आपका टोगल केस है ये आपके वर्ड का पहला कैरेक्टर स्मॉल लेटर में कर देगा और सब कैपिटल लेटर में कन्वर्ट कर देगा। ओके, तो मैंने यहाँ पे क्लिक किया और इसके ऊपर क्लिक करने के बाद मैंने ओके बटन के ऊपर क्लिक कर दिया। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा वर्ड था इसका पहला कैरेक्टर स्मॉल लेटर में है और सब कैपिटल लेटर में कन्वर्ट हो गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओके, तो ये था हमारा चेंज केस ऑप्शन। ओके, तो ये थे फॉर्मेट मेनू के कुछ ऑप्शन जिसके बारे में मैंने आप लोगों को इस वीडियो में बताया। तो उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल को भी प्रेस कर दीजिए ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो thanks for watching my video.